आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। आज मैं आपको Amazon Fire TV Stick का review करके बताने वाला हूं CRT TV पे। तो इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं, नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करें और ध्यान रखिएगा ऑल नोटिफिकेशन आइकॉन क्लिक करना आपके लिए कंपलसरी है, क्योंकि उसके बगैर अगर मैं कोई भी नई वीडियो डालूंगा तो YouTube आपको नोटिस नहीं करेगा। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि ये रहा हमारा Fire TV Stick और ये हमारा कन्वर्टर है। तो आप देख सकते हैं इनपुट में मैंने Fire TV Stick लगाया है, आउटपुट मैंने लिया है एवी वाले पोर्ट से। अब आप देखिए यहाँ पर आपको पावर केबल मिल रहा है कन्वर्टर का, सिमिलरली यहाँ पर Fire TV Stick का भी पावर एडाप्टर मिल रहा है। अब आप देखिए यहाँ पर एक जो एडॉप्टर, ये एडॉप्टर आपको नहीं मिलेगा क्योंकि सस्ता छाप ये कन्वर्टर है, तो केवल इतना गरीब सा इसमें वायर दिया गया है, आधा मीटर का अप्रॉक्स वायर होगा। Amazon पे आपको Amazon ब्रांडिंग वाला एडॉप्टर मिलेगा, Amazon बेसिक ब्रांडिंग का, जो कि पाँच वाट का है। और Amazon का जो केबल है ये दो मीटर दिया गया है, आप देख सकते हैं काफ़ी लंबा Amazon का पावर केबल है और इसकी केबल की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी दी गई है। अब बात करते हैं, आपको यहाँ पर दो सेटिंग्स मिलते हैं। अगर आपको मैं दिखाऊं तो देखिए पॉल एंड एनटी एस सी, तो आप पॉल पे रखिए क्योंकि हमारा इंडिया जो है वो पॉल सेटिंग पे काम करता है और एन टी एस सी जो है वो अमेरिका वाला सेटिंग के लिए यूज होता है। तो बस कन्वर्टर तो ये था, इसके थ्रू आप अपने CRT TV को एंड्रॉयड टीवी पर बना सकते हैं। ये रहा मेरा CRT TV Samsung का। अब आप देखिए यहाँ पर आपको सैमसंग CRT TV का बेसिक रिमोट भी दिख रहा है और ये रहा हमारा Fire TV Stick का रिमोट है। अब आप यहाँ पर देखिए Fire TV Stick Lite है, इसलिए आपको इसमें कोई वॉल्यूम अप डाउन नहीं मिलेगा, even power on off button भी नहीं मिलेगा। और इस रिमोट पे आप देख सकते हैं बेसिक डिटेल्स यहाँ पर दिए गए हैं। दो ट्रिपल ए बैटरी आपको मिलेगा Amazon बेसिक ब्रांडिंग वाला इसके साथ। अब हम चलते हैं जल्दी से अपने review पे। अब आप देखिए ये हमारा डिफॉल्ट यूजर इंटरफेस है। पहला मेनू आपको दिख रहा है होम लिखा है, दूसरा फाइंड है और तीसरा है लाइव। इसके बाद यहाँ पर जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे ये वो आएगा। यहाँ पर आप माई ऐप यानी कि पूरा जो भी मैंने ऐप इंस्टॉल किया है उसके पूरे कलेक्शन आ जाएंगे। देखिए मैंने Prime Video, YouTube, Zee five, M X Player, Sony Liv, Disney plus Hotstar, Voot, Amazon basic, internet यानी कि ब्राउजर और ऐप स्टोर, इतना मैंने लोड किया है। अब आप देखिए यहाँ पर सेटिंग्स के अंदर मैं ले जाके दिखाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, यानी कि जो भी आप ऐप से जुड़ा हुआ, आपका धारावाहिक से जुड़ा वाला नोटिस आएगा वो आएगा। अकाउंट पे आपका जो Amazon आईडी वाला अकाउंट है वो यहाँ पर दिखाएगा। नेटवर्क यानी कि वाईफाई नेटवर्क आपको शो करेगा। डिस्प्ले और ऑडियो के अंदर आपको थोड़े बहुत सेटिंग मिलेंगे, जो डिस्प्ले से जुड़ा हुआ, ऑडियो से जुड़ा हुआ आप सेटिंग कर लीजिएगा। ऐप यानी कि वही है, मैनेज ऐप वाला प्रॉब्लम है, यहाँ मेनू मिलेगा जिससे आप ऐड कर सकते हैं ऐप या अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं। इक्विपमेंट कंट्रोल कुछ नहीं है, एक प्रकार का सेफ्टी है।
लाइव टीवी का सेटिंग्स भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। रिमोट एंड ब्लूटूथ डिवाइस के अंदर आप अपना गेमिंग कंट्रोलर सेट कर सकते हैं। इवन ब्लूटूथ स्पीकर अगर आपके पास है तो आप वो भी आउटपुट ले सकते हैं। एलेक्सा का इंटीग्रेशन सेटिंग है और सिमिलरली प्रेफरेंस भी आपको बेसिक से सेटिंग्स मिल जाएंगे। माई फायर टीवी जो है ये एक प्रकार का अबाउट है, जैसे कि आप कोई भी एंड्रॉइड फोन पे सेटिंग पे अबाउट पे देखते हैं ना कौन सा सॉफ्टवेयर वर्जन लोड है, ये वही है। बट मैं इसे ओपन करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि यहाँ पर जो भी सीरियल नंबर वगैरह है वो सब शो हो रहा है, इंटरनल मेमोरी, सॉफ्टवेयर का वर्जन वगैरह। तो अगर मैं इसे ओपन करूंगा तो मुझे ब्लर करना पड़ेगा, उससे अच्छा मैं ओपन ही नहीं कर रहा हूँ। एसेबिलिटी बेसिक सेटिंग है और हेल्प तो अबाउट है। अब मैं आपको कुछ एक आध बेसिक ऐप्स ओपन करके दिखा देता हूं। जैसे कि सबसे पहले मैं आपको प्राइम ओपन करके दिखा देता हूं, प्राइम वीडियो। अब आप देखिए ये हमारा प्राइम वीडियो का यूजर इंटरफेस है। होम स्क्रीन आप देख लीजिए, ये हमारा प्राइम वीडियो है। अब मैं आपको यूट्यूब भी ओपन करके दिखा देता हूँ। इसी तरीके से आप देखिए यूट्यूब में भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा हमारा, ये ये हमारा यूट्यूब है। यहाँ पर अब आप देख सकते हैं यहाँ पर सेटिंग, गेम्स वगैरह पूरे सेटिंग्स आपको यहाँ पर आ जाएंगे और आप यहाँ पर सर्च वगैरह भी कर सकते हैं। इसके अलावा मैं अब आपको जल्दी से इसके बा, आ, बाकी ऐप के मेनू भी दिखा देता हूँ। आप देख लीजिएगा यहाँ पर आपको मैं एक बार ऐप स्टोर ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा ऐप स्टोर है Amazon Fire TV Stick का। कुछ इस तरीके का यूजर इंटरफेस आपको मिलेगा। ऑल कैटेगरी के अंदर आपको पूरे कैटेगराइज मेनू मिल जाएंगे, जिसमें से आपके काम का केवल एक ही है, मूवीज एंड टीवी, क्योंकि इसमें बाकी कैटेगरी आप ऐप थोड़ी ना डालेंगे। तो ये आपको बेसिक पूरे ऐप जितनी एज यूजुअल जरूरत है सभी ऐप के कंपेटिबिलिटी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। कोई भी ऐप की कमी आपको महसूस नहीं होगी। देख सकते हैं आप, आ, सभी ऐप आपको वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ पर मिल जाएगा। बहुत सारे कैटेगरीज भी दिए गए हैं, या फिर अगर आप थोड़े बहुत गेम खेलना चाहते हैं, बट गेम क्या खेलेंगे आप टीवी पे, तो ये सब बेकार ही है। फीचर्स पे जनरली हाईलाइटेड फैक्टर है, ऐप लाइब्रेरी, इस टाइप के पूरे मेनू आपको यहाँ पर दिए गए हैं। अब आप देखिए ये इसका डिफॉल्ट हो गया, मैंने बता दिया। यहाँ पर आपके अकाउंट्स की डिटेल हैं, पूरे ऐप के आइकॉन्स मैंने बता दिए हैं, और ये रहा हमारा पूरा ऐप का डिटेल। यहाँ पर पूरे ऐप अच्छे से काम कर रहे हैं। अब मैं आपको सैंपल के लिए एलेक्सा भी कैसे वर्क करता है ये दिखा रहा हूँ। देखिए एलेक्सा ओपन प्राइम वीडियो, आप देख सकते हैं एलेक्सा काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है और जल्दी से हमारा प्राइम वीडियो ओपन हो गया। एलेक्सा ओपन यूट्यूब, आप देख सकते हैं हमारा यूट्यूब जहां हमने लास्टली ड्रॉप किया था वहीं आ चुका है। तो अब मैं आपको जल्दी से वीडियो एंड करते वक्त मैं बता देता हूं कि अब हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो पे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.